हाल ही में बॉलीवुड के बड़े पर्दे पर रिलीज हुई फिल्म Samrat Prithviraj इस वक्त बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा रही है। Samrat Prithviraj इस फिल्म में छत्तीसगढ़ की Aishwarya Raj Bhakuni ने अहम रोल निभाया है। रायपुर के अवंती विहार की रहने वाली Aishwarya Raj Bhakuni मानुषी चिल्लर यानी कि संयोगिता की बहन का रोल प्ले किया है। हमारे News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh के चैनल पर हमसे खास बातचीत करने के लिए इस वक्त मौजूद हैं ऐश्वर्या राज। ऐश्वर्या जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
सबसे पहला ही सवाल, चूँकि पृथ्वीराज फिल्म Samrat Prithviraj में आपने काम किया, ऐसे सितारों के साथ काम करने को मिला जिन्हें आप बचपन से बड़े पर्दे पर देखती थी, कैसा अनुभव रहा आपका?
बहुत ही अच्छा अनुभव लग, रहा। पहले तो सब कुछ अनरियल लग रहा था क्योंकि हम उनको बड़े पर्दे में हमेशा से देखते आए हैं। मेरे हमेशा से अक्षय कुमार फेवरेट रहे हैं, सोनू सूद फेवरेट रहे हैं, संजय दत्त सर फेवरेट रहे हैं। तो जब मैं सेट पे गई और जब मैंने आमने सामने उनके साथ सीन किया, उनके साथ खड़ी रही वहाँ पे, तो बहुत ही बहुत ही अच्छी फीलिंग थी जो मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती, बट बहुत ही अच्छा लगा। और वो बहुत ही स्वीट थे, सारे स्टार्स जो थे जो बहुत स्वीट थे, उन्होंने मुझसे बहुत अच्छे से बात की, सबके साथ वो बहुत अच्छे से बात करते थे और माहौल एकदम अच्छा लगते थे।
Samrat Prithviraj एक हिस्टोरिकल बेस्ड मूवी है, काफ़ी रिसर्च करना पड़ता है इन सब फिल्म के लिए।
हम्म।
आपने कितना रिसर्च किया आप इस शूट से पहले, रोल प्ले करने से पहले आपको भी लगा होगा?
मुझे ज़्यादा रिसर्च करने की ज़रूरत इसलिए नहीं पड़ी क्योंकि मैं बचपन में इसका जो टीवी शो आता था स्टार प्लस में पृथ्वीराज चौहान, वो बहुत देखा करती थी, वो मेरा बहुत फेवरेट शो था। तो मुझे बेसिकली सारा आउटलाइन पता था कि ये कैरेक्टर पृथ्वीराज चौहान जो हमारे राजा हैं वो क्या कौन है, संयोगिता कौन है, सब कैसा है, मोहम्मद घोरी क्या कौन है, तो ये सब मुझे पहले से ही पता था। और बाकी जो हमारे डायरेक्टर सर थे, डॉक्टर साहब, उन्होंने मुझे जैसे जैसा गाइड किया, मैंने अच्छे शिष्य की तरह उनको फॉलो किया।
टीवी सीरियल से सीधे बॉलीवुड पहुंची हैं आप और बड़े पर्दे पर आई हैं। क्या शुरू से ही इच्छा थी, ऐसा लगता था कि बॉलीवुड ही जाना है? किस कैसा लगा, मतलब पहली फिल्म है और आगे क्या प्लानिंग रहेगी?
तो बहुत पहले से ही मुझे इस फील्ड में काफ़ी रुचि थी और मुझे एक्टर बनने बनना था। तो पहले मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट की अपनी एसआरएम यूनिवर्सिटी से, उसके बाद वो करने के बाद मैं मुंबई गई, वहाँ पे मैंने ऑडिशंस देने शुरू किए। तो वहाँ पे सबसे पहले मेरी टीवी शोज़ क्रैक हुए हैं। टीवी शोज़ भी मैंने मोस्टली हिस्टोरिकल माइथोलॉजिकल शोज़ ही किए हैं। तो वो करते करते मेरी अच्छी प्रैक्टिस हो गई थी, मेरी लैंग्वेज पे अच्छी पकड़ हो गई थी, कैमरा फेसिंग की अच्छी आदत डल गई थी और एक्टिंग अच्छी और निखर के हो गई आ गई थी। तो उसके बाद मुझे जब ये पहली फिल्म का ऑफ़र मिला, तब तक मैं एक तेलुगु की दो फिल्म्स कर चुकी थी। फिर मुझे इस फिल्म का ऑफ़र मिला और फिर मैंने इसको किया और अभी मेरी और दो तीन फिल्म शूट होके कंप्लीट हो गई हैं जो कि बहुत जल्द आने वाली हैं।
यशराज फिल्म प्रोडक्शन एक जाना माना प्रोडक्शन हाउस है, आप आ, को ऑफर आया, आपने भी वहाँ पर काम किया, कैसे देखती हैं मतलब जब हुई वहाँ गए आप, इंटरव्यू हुआ, ऑडिशन हुआ होगा, कैसा फील हुआ उस वक्त वहाँ पर?
एक्चुअली यशराज हो गया, धर्मा हो गया, या कोई भी बहुत बड़े प्रोडक्शन हाउसेस हो गए, तो ये सारे जो भी आते हैं लोग वहाँ पे एक्टर बनने का सपना लेके, तो ये प्रोडक्शन हाउसेस उनके लिए मंदिर होते हैं। उनकी, उनका ड्रीम होता है कि इस ऑफिस में जाके हम एक बार कॉन्ट्रैक्ट साइन करें। तो मेरे लिए भी वही चीज़ थी। मैं जब भी आसपास उस सड़क से गुजरती थी तो मैं यशराज का ऑफिस देखती थी और मुझे लगता था कि एक दिन यहाँ जाना है, एक दिन यहाँ जाना है। तो जिस दिन मैं उस ऑफिस में घुसी तो it was like a dream come true. फिर मैं वहाँ पे गई, मेरा अग्रीमेंट साइनिंग हो रहा था एंड वो अग्रीमेंट साइन करते करते मैंने सोचा कि एक ना एक दिन मैं यहाँ बैठ के एक बार किसी लीड हीरोइन का भी अग्रीमेंट ज़रूर साइन करूँगी। तो जैसे पहले यशराज के लिए सोचा और मैं यशराज में गई, वैसे जब यशराज में बैठ के मैंने ये सोचा तो ये भी एक दिन ज़रूर होगा।
मूवी के टाइम क्या मोमेंट रहा, मतलब आ, कई ऐसी आ, मतलब रोल्स होते मतलब काफ़ी ज़्यादा कठिन लगते हैं, आपको किस तरीके से लगा, वो डायरेक्टर्स कैसे थे?
मुझे रोल बिल्कुल कठिन नहीं लगा क्योंकि जो हमारे डायरेक्टर सर थे डॉक्टर साहब, उन्होंने हमारी पहले ही सारी प्रिपरेशन अच्छे से करा दी थी और हमारी बहुत सारी रीडिंग हो चुकी थी, हमारे बहुत सारे रिहर्सल्स हो चुके थे और उन्होंने हमको सब कुछ सारी आउटलाइन पहले ही बता दी थी, तो हमको पता था कि हमें करना क्या है, कैसे करना है और उन्होंने हमें जैसे जैसे गाइड किया हम वैसे वैसे करते गए और आउटपुट बहुत अच्छा आया।
ओके, अब ये तो पर्दे के आगे की बात थी, किस तरीके का आ, आ, काम करने में कैसा लगा आपको अक्षय कुमार, सोनू सूद और आ, संजय दत्त लोगों के साथ पर्दे के पीछे कुछ ऐसा मोमेंट जो लगा हो कि नहीं काफ़ी मतलब कंफर्टेबल है यहाँ पर?
ऐसे तो बहुत सारे मोमेंट्स थे, जैसे कि जब हमारा शॉट नहीं लगता था तो मैं सोनू सर के साथ बैठ के आ, हमारी काफ़ी डिस्कशन होता था। जैसे उनको इंडियन पॉलिटिक्स में बहुत अच्छा नॉलेज है, मुझे भी थोड़ा बहुत है, तो हम बैठ के वही डिस्कस करते थे और हमें अच्छा लगता था बात करना। सर, अक्षय सर मस्ती मजाक वही सेट पे जो चलता रहता था उनका, थोड़ा यहाँ मस्ती थोड़ा वहाँ मस्ती, ये सब उनका चलता था। आशुतोष राणा सर भी बहुत ज़्यादा बहुत मस्ती मजाक वाले थे, सीन्स को बहुत अच्छे तरीके से उनके साथ सीन्स निकल जाते थे।
इंडियन पॉलिटिक्स की बात की है, आ, कई चीज़ें देखने को मिली फिल्म के साथ भी, Samrat Prithviraj के साथ नाम चेंज करने से लेकर के कई चीज़ें हुई, बैन करने तक की नौबत आई और पिछले समय पे भी आ, कई फिल्म्स बैन हो चुकी है, डर्टी मूवी हो या फिर पद्मावत हो, किस तरीके से देखती हैं फिल्म्स बैन हो जाती, क्यों ऐसा होता है, क्या रीज़न हो सकता है?
देखिए, जो जो ऐसी फिल्म्स को बैन करने की मानसिकता रखते हैं वो बिल्कुल देश के लिए अच्छा नहीं सोचते हैं, क्योंकि ये फिल्म्स जो हैं वो आ, हमारा जो यूथ है, आने वाली जनरेशन और जो हैं जिनको जिनको हमारे कितने महान राजा इस देश में आए हैं, जिन्होंने इस, इस देश की मिट्टी के लिए इतने त्याग, इतने बलिदान दिए हैं, अगर उनकी स्टोरी हम जनता तक लाना चाह रहे हैं और अगर किसी की ये मानसिकता है कि वो इस मूवी को बैन करा दे किसी न किसी वजह से, तो वो बिल्कुल देश के हित में तो नहीं सोचते हैं। और ऐसी मूवीज़ कभी बैन हो नहीं सकती, क्योंकि हम जो हैं इस देश के वासी जो हैं, हम सब अपने उन राज, सभी राजाओं से बहुत प्रेम करते हैं और हमारे दिल में उनके लिए बहुत ही श्रद्धा है, क्योंकि आज उस दिन उस वक्त उन्होंने हमारे लिए लड़ा था तो आज हम सामने यहाँ फ्रीडम फ्रीली बैठ के बातचीत कर पा रहे हैं, नहीं तो आज भी हम स्लेवरी में ही होते।
हिस्टोरिकल मूवी की और कई ऐसे टीवी सीरियल्स भी किए, आप किस तरीके से जानती हैं हिस्ट्री को, क्या समझती हैं पृथ्वीराज चौहान जी के बारे में और सभी चीज़ के बारे में?
पृथ्वीराज चौहान जी एक बहुत ही उदार दिल के दयालु राजा थे, जिन्होंने अपने दुश्मन को बार बार माफ़ किया, उसे जाने दिया, क्योंकि उन्होंने हमारी हिंदू सभ्यता दिखाई कि हम कितने बड़े दिल के होते हैं और हमारे लिए जो अतिथि होते हैं वो क्या होते हैं। तो ये शायद उनकी गलती भी थी और लेकिन उन्होंने अपना धर्म निभाया, धर्म उनके लिए सर्वोपरि था। तो यही चीज़ हमें फिल्म में देखने को मिलेगी कि उन्होंने किस तरीके से बार बार डटकर सामना किया और अपने अंतिम सांस तक घोरी को जीतने नहीं दिया।
ओके, ऐसा माहौल क्यों बना पृथ्वीराज के लिए कि नाम बदलने की नौबत आई और ऐसी तमाम चीज़ें?
ऐसा माहौल आ, कहीं चूक नहीं हुई। फिल्म मेकर का तो यही मोटिव था कि वो जनता को एजुकेट कर सकें कि हमारे पृथ्वीराज चौहान कितने महान थे और उन्होंने क्या क्या किया और हमारी हिस्ट्री बता सकें जनता को। तो उन्होंने अपने हिसाब से उनको पृथ्वीराज चौहान नाम सही लगा था। जैसे सीरियल भी आया था पृथ्वीराज चौहान, तो वो भी सही था, तब जनता ने उसको भी एक्सेप्ट किया था, तो उन्होंने अपने हिसाब से सब सही किया था। बट कुछ लोग होते हैं जो कि पृथ्वीराज चौहान को शायद भगवान मानते हैं, उनकी पूजा करते होंगे, तो उनके लिए, उनके दिल में उनके लिए बहुत ममता होगी, तो उन्होंने एक सजेशन दिया कि इसके सामने आप प्लीज़ सम्राट लगा दीजिए, और प्रोड्यूसर और डायरेक्टर ने उसको दोनों हाथों से स्वागत किया उस सजेशन का और उसको लगाया।
ओके, आ, कई टीवी सीरियल्स, ये तो चलो मूवी की बात हो गई, अब टीवी सीरियल्स में किन किन सीरियल्स में आप काम कर चुकी हैं और कैसा रहा है?
आ, मैंने तेनाली रामा में काम किया है, मैंने झांसी की रानी में काम किया है, मैंने विघ्नहर्ता हर्ता गणेशा में काम किया है, अभी मेरा लास्ट शो गुप्ता ब्रदर्स था। तो ये सब टीवी शोज़ में मैंने काम किया है और अभी मेरा रुख मूवीज़ की तरफ है। अभी मैं सिर्फ साउथ की मूवीज़ और बॉलीवुड में फोकस कर रही हूँ, तो आई होप मैं मूवीज़ में ही अभी आगे बढ़ूँ।
रायपुर की ऐश्वर्या, अवंती विहार की रहने वाली, रायपुर से बिग स्क्रीन एक बड़े पर्दे तक का सफ़र कैसा रहा आपका? क्या ऐसा लगा चुनौतियाँ कि मतलब कई बार लगा हो कि नहीं गलत डिसीजन तो नहीं हो गया?
बहुत चुनौतियाँ थी। ये सफ़र, ये फील्ड जो है इसमें सफ़र कभी भी आसान नहीं होता, क्योंकि अगर आप जॉब करते हैं तो जॉब में एक बार आपको क्लियर करना है, देन आपका जॉब ज़िंदगी भर का होता है। यहाँ पे हमें हर प्रोजेक्ट के बाद दोबारा फिर से ऑडिशन देना पड़ता है, फिर से प्रिपरेशन करनी पड़ती है, और जब तक कि आप स्टार ना बन जाओ आपका हर दिन इम्तिहान भरा ही होता है। बहुत बार एक कलाकार की ज़िंदगी में ऐसा वक्त भी आता है जब वो घर पे बैठे रहते हैं, उनके पास काम नहीं होता है, पैसे नहीं होते हैं, फिर भी उन्हें वेट करना पड़ता है। तो बहुत चुनौतियाँ होती हैं। कुछ नेगेटिव लोग भी होते हैं जो आपको डिस्करेज करते हैं, डिसमोटिवेट कर डिमोटिवेट करते हैं कि तुम नहीं बन सकते, तुम नहीं कर सकते। तो इन सभी चीज़ों से लड़के अपना एक स्ट्रॉन्ग मैंटेलिटी लेके आगे बढ़ना चाहिए और जीत होती है। अगर आप अच्छे कलाकार हैं तो ज़रूर कोई आपकी कला को ज़रूर पहचानता है।
छोटे शहर से गई हुई थी, कैसे शुरुआत हुई, कैसे पहुंचा वहां तक?
यहाँ चेन्नई से जब मैं पहुँची थी मुंबई, तो मैं मुंबई में किसी को जानती नहीं थी। तो फेसबुक में मैंने ऐसी कास्टिंग वालों को पूछा कि कहाँ कास्टिंग हो रही है, कैसे हो रही है, तो उन्होंने मुझे कास्टिंग में बुलाना शुरू किया ऑडिशन प्रोसेस में। फिर मैंने ऑडिशंस देने शुरू किए। मैंने एक्टिंग स्कूल ज्वाइन किया ताकि मैं पहले अपनी एक्टिंग सुधार सकूँ और मुझे कैमरा फेसिंग समझ में आए अच्छे से। उसके बाद धीरे धीरे होते होते मैंने हर कदम हर सीढ़ी ऊपर ही चढ़ी है। टीवी शोज़ में पहले मैंने कैरेक्टर से शुरू किया, फिर लीड होता गया, फिर उसके बाद वहाँ से मैं फिल्म्स में आई, अभी फिल्म्स में चल रहा है। तो भगवान की दया से अभी तक हर सीढ़ी ऊपर ही चढ़ती गई हूँ।
ओके, कई आ, अब आप पहुंच चुकी हैं एक अपने मुकाम तक, अभी और भी सफ़र बाकी है, आगे क्या प्लान प्लानिंग रहने वाली है इन चीज़ों को लेकर के?
आगे तो यही प्लानिंग है कि अभी फतेह करनी है बॉलीवुड पे, टॉलीवुड पे, और उसके बाद हम जाएंगे हॉलीवुड में।
ओके, घर का सपोर्ट कैसा रहा आपके इस करियर को लेकर के? क्योंकि आ, तमाम जगहों से सुनने को आया कि फैमिली चाहती थी आईएएस बनो, आईएएस से Actress हो गई, तो कैसा सपोर्ट रहा या फिर आ, आपने कैसे इस चीज़ को फेस किया?
मेरे पापा हमेशा से आईएएस बनना चाहते थे, सिंस किसी कारणवश वो ये नहीं कर पाए, तो उनका सपना था कि उनकी दोनों बेटियां यूपीएससी क्लियर करें। बट मेरा बचपन से ही इस फील्ड की तरफ रुझान बहुत ज़्यादा था, तो इसलिए मैंने उनके उनकी मर्ज़ी के लिए अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री टॉप करके उनके हाथ में पकड़ा दी। उनको बोला कि मैंने अब आपका सपना पूरा किया, मुझे अब मेरा सपना पूरा करने दीजिए। और उन्होंने मुझे उसके बाद फुल सपोर्ट किया, उनका काफ़ी अच्छा सपोर्ट रहा है।
Aishwarya Raj Bhakuni को पूरा देश अभी जान रहा है, सभी लोग जान रहे हैं, तमाम प्रकार की बातें भी हो रही हैं। शुरुआत से ही आपका इंटरेस्ट था Actress को लेकर के स्कूल टाइम से, और क्या सर्किल रहा, फ्रेंड सर्किल, सब सपोर्ट कैसा रहा आपको?
मेरा फ्रेंड सर्कल हमेशा टॉपर्स का रहा है, क्योंकि मैं भी खुद एक टॉपर थी। आ, लेकिन फ्रेंड्स ने तब भी मुझे बहुत सपोर्ट किया और आज भी उनका बराबर मुझे बहुत सपोर्ट रहा है। कहीं ना कहीं आज मैं जहाँ हूँ उनकी सपोर्ट की वजह से ही हूँ।
ओके, आपका ड्रीम रोल अभी क्या है? मतलब
ड्रीम रोल है कि अभी मुझे आ, आ, बड़े बैनर्स में एज अ जैसे यशराज की हीरोइन होती है, जैसे कुछ कुछ होता था, डी डी एल जे था, तो मुझे वैसे एक हीरोइन ओरिएंटेड लव स्टोरी अच्छी करनी है, या फिर कोई हिस्टोरिकल कैरेक्टर करना है, रानी या प्रिंसेस वाला, या फिर कोई कॉमेडी मूवी करनी है, उसमें एज अ लीड Actress काम करना है। ये मेरे थोड़े ड्रीम रोल्स।
खुद में किस तरीके से काम करते हैं? मतलब आ, कई टाइम होता है, ये तो शूट टाइम होता है और सबके साथ कभी फ्लैट में घर पे रहते हैं, क्या सोचते हैं कि मतलब और कैसे खुद में प्रोग्रेस लाना है, चीज़ों को ठीक करना?
जब घर पे रहते हैं तो वर्कआउट करते हैं, खुद की ब्यूटी रिजीम को हम फॉलो करते हैं ताकि हम खुद को मेंटेन रख सकें। और बाकी टाइम जो भी नई वेब सीरीज़ या फिल्म्स आती हैं मैं वो देखती हूँ, पता करने की कोशिश करती हूँ कि किस फिल्म में किस एक्टर ने कैसे परफॉर्म किया है, कुछ सीखने की कोशिश करती हूँ। फिल्म्स हमेशा देखती हूँ क्योंकि वही हम एक्टर्स का होमवर्क होता है, तो यही नॉर्मल रूटीन होता है।
आपके कई इंटरव्यूज़ मैंने देखे और उसमें आ, <clears throat> कई सारी चीज़ें थी, काउच कास्टिंग भी थी और बहुत सारी चीज़ें थी, उसके बारे में भी बहुत ऐसी चीज़ें उसमें आई।
फाइनली आप किस तरीके से इन चीज़ों को देखती हैं, कितना प्रेशर है?
देखिए, किसी भी फील्ड में सिर्फ अच्छे अच्छे लोग नहीं होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं। तो अगर आप युद्ध भूमि में जा रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपका टकराव सिर्फ अच्छे लोगों से हो, बुरे लोगों से भी मिलते हैं। तो हाँ, हर फील्ड में हर जगह बुरे लोग होते हैं। इवन हमारी इंडस्ट्री में भी हैं जो आपके सामने कभी ऐसा प्रस्ताव रख देते हैं जो आपको पसंद नहीं है, बट प्रस्ताव स्वीकार करना ना करना वो आपके हाथ में होता है। तो आप अपनी समझदारी का इस्तेमाल करते हुए वहाँ पर उनको प्रणाम करके वहाँ से निकल जाइए बस।
आप आ, किस तरीके का रोल चाहती हैं फ्यूचर में? मतलब कई ऐसी चीज़ें आती हैं कि मतलब चीज़ों को दूसरे तरफ ले जाया जाता है, ऐसी कोई सिचुएशंस आपके पास अगर आ, कई सारी चीज़ें होती हैं कि मूवी में थोड़ा सा मतलब आ, मसाला डालने के लिए चीज़ें बनाई जाती है।
हाँ हाँ, तो वो वो अभी तक मैंने अवॉइड करने की कोशिश की है और अभी भी जब भी मेरे पास कोई स्क्रिप्ट आती है तो मैं सबसे पहले उनसे यही पूछती हूँ कि इसमें कोई बोल्ड सीन तो नहीं है, क्योंकि मैं कभी भी कोई बोल्ड सीन प्रेफर करना प्रेफर नहीं करती हूँ। बट अगर कभी किसी स्टोरी के रिक्वायरमेंट आई जहाँ पे उसके बिना स्टोरी आगे नहीं बढ़ पा रही है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो शायद मुझे करना पड़ सकता है। बट मेरा हमेशा मोटिव यही रहता है कि मैं कभी ये सब सीन्स ना करूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि इन सीन्स की नेसेसिटी है नहीं। पुरानी फिल्मों में कभी ये होता नहीं था और हमारी ब्लॉकबस्टर्स फिल्म रही हैं सारी पुरानी, तो इसकी ज़रूरत मुझे लगती नहीं है फिल्म्स में।
फिल्म लाइन में कितना सपोर्ट आपको मिल रहा है? मतलब आ, लोग आ, कुछ नॉन डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स, कुछ मतलब Actress ऐसे आपको सपोर्ट, मॉरल सपोर्ट रहता है कि ठीक है मतलब ऐश्वर्या कर रही है, आई है।
अभी तक का तो मुझे सबसे बड़ा मॉरल सपोर्ट हमारे जो पृथ्वीराज चौहान के डायरेक्टर डॉक्टर साहब हैं उन्हीं का रहा है और उन्हीं की बदौलत मैं इस पिक्चर में आ पाई हूँ। बाकी फ़िलहाल तो अभी मैं एक आउटसाइडर हूँ, तो मुझे अभी लोग जानते नहीं है उतना और मुझे नहीं पता कितना सपोर्ट करेंगे। बस मेरे दिमाग में इतना है कि मुझे अपनी इच्छा शक्ति रखनी है, अपनी हिम्मत रखनी है और उसी के दम पे जो होगा वो होगा।
लोग आ, क्यों देखें लोग Samrat Prithviraj को? क्या
Samrat Prithviraj चौहान को देखने के लिए तो अनेक रीजंस हैं, जैसे एक तो यशराज फिल्म है, दूसरी अक्षय कुमार, संजय दत्त, सोनू सूद, मानुषी जैसे बड़े स्टार्स हैं और इसमें जो हमारे डायरेक्टर्स हैं वो डॉक्टर साहब जो हैं वो बहुत ही बड़े ज्ञाता, बहुत ही बड़े स्कॉलर हैं, तो उनको ज्ञान बहुत ज़्यादा है। और अगर ये सब चीज़ें भी नहीं तो आप उसको सिर्फ Samrat Prithviraj चौहान के लिए देख के आइए, क्योंकि I think हमारे हर देशवासी को पता होना चाहिए कि हमारे जो महान राजा थे उन्होंने कितने बलिदान, कितने त्याग और क्या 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 सहा है इस देश की मिट्टी को बचाने के लिए। तो इस चीज़ के लिए अपने बच्चों को एजुकेट करने के लिए, अपने दोस्तों को एजुकेट करने के लिए उनको, उन सबको साथ ले जाके आपको ये फिल्म ज़रूर देखनी चाहिए।
यहाँ तक पहुँच गई है, अब आ, क्या सोच रही हैं, किससे, किसके साथ और आ, अभी आपको रोल करना है? मतलब कोई ऐसा Actress जिसके साथ काम करना चाहती है बॉलीवुड में,
मुझे बॉलीवुड और टॉलीवुड दोनों के जो भी सुपरस्टार्स हैं सबके साथ काम करना है।
कोई ऐसा एक इंडिविजुअल?
आ, कुछ फेवरेट्स हैं जैसे बॉलीवुड में uh, मुझे पसंद है अक्षय कुमार और Salman Khan is also my favourite and Tollywood में आई लाइक अल्लू अर्जुन और and I like Ram Charan, Suriya.
ओके।
So ये कुछ स्टार्स हैं जिनके साथ मुझे बहुत काम करने का मन है।
ठीक है ऐश्वर्या, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच आपका बातचीत करने के लिए। तो ये थी हमारे साथ Actress Aishwarya Raj Bhakuni, जिनका कहना था कि अभी बॉलीवुड के पर्दे पर शुरुआत हुई है, बॉलीवुड टॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड तक जाना है। अब देखते हैं कि ऐश्वर्या का सफ़र किस तरीके से रहता है बॉलीवुड में। कैमरामैन घनश्याम पटेल के साथ शिवम मिश्रा, न्यूज़ 24, Madhya Pradesh, Chattisgarh.